नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं एक काफ़ी ज़्यादा एक इम्पोर्टेंट इशू है या फिर कहें कि एक टॉपिक है कि अभी हाल ही में Supreme Court ने घोषणा की है कि वो अब EVM को 100% सुरक्षित बना देगा। अब वो क्या घोषणा है जिससे जो EVM काफ़ी ज़्यादा या कहें कि 100% सुरक्षित बन जाएगा, क्योंकि हमने देखा है काफ़ी बार ये मुद्दा उठता है कि EVM हटाओ लोकतंत्र बचाओ। लोगों के अंदर जिस तरीके का ट्रस्ट कम किया गया है EVM को लेकर कि EVM जो है वो हैक हो सकती है, यहाँ पर जो है जो सत्तारूढ़ पार्टी है वो EVM को हैक कर लेती है और लगातार ही जो है सत्ता के अंदर बनी रहती है। तो ये काफ़ी ज़्यादा जो है मामला गरमाया हुआ है। हालांकि इलेक्शन चल रहे हैं, 2024 के इलेक्शन है, तो लोकसभा के इलेक्शन में ये मुद्दा ऑब्वियसली आम ही था कि इसको बाहर लेकर आना, EVM को लेकर लोगों के अंदर जो ट्रस्ट है वो कम हो चुका है, ये बात बार बार बोली जाना। अब ये मामला जब वो सर्वोच्च न्यायालय यानी Supreme Court में चला गया, अब Supreme Court में जब चला गया, Supreme Court अब ये क्या फैसला सुनाने वाली है EVM को लेकर, जिससे ये जो मामला है वो या कहें कि EVM को लेकर जो वो 100% हम कह सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा सिक्योर हो जाएगा, हम इसके प्रति इसमें ट्रांसपेरेंसी बहुत ज़्यादा आ जाएगी, जिसे कोई भी इसके ऊपर सवाल नहीं उठा पाएगा। क्योंकि हर बार हम देखते हैं कि इलेक्शन होते हैं, इलेक्शन होने के बाद जैसे ही कोई नतीजा अपने अकॉर्डिंग नहीं निकलता है तो EVM की गड़बड़ है, ये बार बार जो है चीज़ें हमारे सामने निकल कर आ जाती हैं। हालांकि जो अपोजिशन है वो किसी राज्य के अंदर अगर अपनी सरकार बना लेती है तो वहाँ पर अगर वो जीत जाती है तो जीतने के बाद फिर वो ये नहीं कहेगी कि EVM के अंदर कोई गड़बड़ है। अगर वो हार जाती है तब ये बोलेगी हाँ अरे यार EVM के अंदर गड़बड़ थी, हमने तो कोशिश की थी, हम हम तो जीत कर ही आते, अगर जो वोटिंग जो है वो अगर बैलेट पेपर के अकॉर्डिंग होती, मतलब आप जैसे पुराने टाइम में होती थी बैलेट पेपर पे होती थी, अगर उस पर अगर वोटिंग होती तो डेफिनेटली जो है वो सत्तारूढ़ पार्टी वो ना आती और अपोजिशन पार्टी सत्ता बना लेती। ये बात बार बार बोली जाती है। आज हम इस चीज़ को देखने वाले हैं, बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ जानेंगे कि क्या EVM को हैक किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता। इसके ऊपर ऑलरेडी जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया या फिर Supreme Court, इन्होंने क्या क्या बातें बोली हुई हैं, जो चुनौती दी हुई है। देखिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने ये बात ऑलरेडी बोल रखी है देश के अंदर कि अगर आपको लगता है कि EVM अगर हैक हो सकती है तो आप एक काम करिए, आप अपनी मर्जी का जो हैकर है वो उठा कर ले आइए हमारे पास और आप EVM को हैक करके दिखा दीजिए। ये बात इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने बोल रखी है। हाँ, कोई पार्टी गई नहीं है वो अलग बात है, हाँ उनके सामने खुली चुनौती जरूर है। अब सर्वोच्च न्यायालय में ये गए हैं, अपोजिशन ही गई है ऑब्वियसली, क्योंकि इनको डर है कि EVM के अंदर गड़बड़ हो सकती है। खैर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी सर्वोच्च न्यायालय ने एक घोषणा की है कि वो 19 अप्रैल जो 2024 को पहला चरण यानी पहला फेज जो है वो स्टार्ट होने वाला है इलेक्शन का, उससे पहले एक क्या है कि 100% सत्यापन के लिए, कि 100% सत्यापन क्या है कि आपने VVPAT सुना है, VVPAT voting voter verified मतलब पेपर ऑडिट ट्रायल, यानी कि आप अगर वोट डालने जाते हैं, वोट डालने जब जाते हैं तो एक आपके सामने एक ऐसी Machine आती है कि आपने यहाँ पर वोट डाला, यहाँ पर एक पर्ची निकल कर आती है। इस पर्ची में आप देख पाते हैं कि आपने जिसको वोट डाला है उसी की पर्ची निकल कर आ रही है या नहीं आ रही है। अब यहाँ पर क्या बोला है कि 100% सत्यापन के लिए जो याचिकाएं दायर की गई हैं उनको वो संबोधित करेंगे। संबोधित का मतलब हम उनको एड्रेस करने वाले हैं, उनको देखने वाले हैं कि Supreme Court क्या करेगा, जो प्लीज यानी जो याचिकाएं डाली गई हैं क्रॉस verification के लिए, वोट्स क्रॉस verification किसका, वोट्स का। वोट्स कैसे क्रॉस verification हो, ऐसे verification हो कि भाई आपने जो EVM के अंदर बटन दबाया, मान लीजिए आपने सौ व्यक्तियों ने EVM के अंदर ए पार्टी को वोट दिया, अब क्या सौ ही पर्चियां निकल कर आई एक ही, या फिर उसमें कुछ कमी हो गई। ये बात बोली गई है कि आप एक काम करिए, जो VVPAT के अंदर जो सौ पर्चियां आई हैं और जो सौ इसके अंदर बटन दबाए गए उनको आप मैच कर लीजिए, क्या वो हंड्रेड परसेंट सिक्योर है या नहीं, इसको हम जो है वो जांचने वाले हैं। ये 19 अप्रैल से पहले जो है एक तरीके से घोषणा कर सकती है Supreme Court, अपना फैसला दे सकती है कि हाँ भाई 19 अप्रैल से क्या हो कि सभी मशीनों को चेक किया जाएगा। चेक किया क्या किया जाएगा चेक के अंदर कि भाई इसके अंदर जितनी पर्ची गई हैं और इसके अंदर जितनी बार बटन दबाया गया क्या वो सही है, उनके अंदर कोई भी गड़बड़ है या नहीं है, इनको क्रॉस जो है वो चेक किया जाएगा। इसके ऊपर जो है वो याचिका डाली गई थी Supreme Court में, अब उनको 16 अप्रैल को Supreme Court इनको सुनने वाली है। खैर उम्मीद है कि अभी आपको समझ में आएगा कि क्या मुद्दा होने वाला है, इसके ऊपर Supreme Court क्या घोषणा करेगी, क्या करेंगी, ये सब चीज़ें आपको समझ में आ गई। अभी हम जानेंगे कि VVPAT क्या है, अब इसके अंदर वोटिंग कैसे होती है, साथ ही साथ EVM क्या है, इसको कब अपनाया गया था, और अपोजिशन क्या कहती है। क्या अपोजिशन, मान लीजिए Congress अगर जीत के आती है, तो अगर जब Congress जीत के आती है, सत्ता सत्ता की बनाती है, तो यहाँ पर क्या Congress EVM को हटा देगी, उनके मैनिफेस्टो में क्या बात बोली गई, इनको हम बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम VVPAT क्या होती है इसको समझ लेते हैं। देखिए VVPAT यानी voter verified paper audit trail एक तरीके से एक बैलेट यूनिट है। ये किसके साथ कनेक्ट होती है, ये EVM के साथ कनेक्ट होती है। मैं अभी आपको एक दिखाऊं तो ये देखिए, ये रही आपके सामने VVPAT, ये रही बैलेट यूनिट, ये इसके साथ कनेक्ट होती है, ये कंट्रोल यूनिट होती है जो इन दोनों को जोड़ने का काम करती है। क्लियर। ये आपके सामने ऐसे चीज़ें रखी होती हैं कि आप यहाँ पर देखिए, ये एक ब्लू बटन होता है, यहाँ पे एक रेड लाइट होती है। जैसे आप इसको क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर जो उस प्रत्याशी का नाम, कैंडिडेट का नाम, उसका साइन जो है आपके सामने वहाँ पर सिंबल जो है वो रिप्रेजेंट हो रहा होता है। आपने क्या किया, उसके ऊपर यहाँ पर बटन प्रेस किया, यहाँ पे लाल बत्ती जलेगी। फिर क्या होगा, इस Machine के अंदर मान लीजिए आपने किसी ए सिंबल जो है, ए सिंबल वाले को बटन दबाया, मान लीजिए BJP के कमल को या Congress को ही आपने आपने बटन दबाया, तो आपने Congress को दबाया है, तो यहाँ पर जो एक इस Machine के अंदर एक Machine जो पर्ची निकल कर आएगी, ये अंदर ही रहेगी। ऐसा नहीं है कि आप इसको बाहर ले जा सकते हैं, नहीं, ये इस शीशे के अंदर ही रहेगी। यहाँ पर आपके सामने अगर आपने कमल को दबाया तो यहाँ पर एक कमल का जो एक पर्ची निकल कर आएगी जो सात सेकंड तक आपको विजिबल होगी। आप देख सकते हैं कि हाँ रे हाँ, हम मैंने जिसको वोट डाला था ये उसी को ही गई है। फिर सात सेकंड बाद ऑटोमेटिकली ये कट होकर इस बॉक्स में डल जाएगी। क्लियर हुआ? सबसे पहले क्या था, VVPAT का इस्तेमाल किया गया था चार सितंबर 2013 को बाई इलेक्शन किए गए थे असेंबली कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, यानी कि विधानसभा के अंदर बाई इलेक्शन के अंदर, नागालैंड के अंदर। क्लियर हुआ? ये सबसे पहले वहां इसका यूज किया गया था। अब आ जाते हैं वापस अपने यहाँ पर। मतदाता के विवरण के लिए कागज की पर्ची को कांच की खिड़की के पीछे सत्यापन के लिए संक्षेप में प्रदर्शित किया जाता है VVPAT के अंदर, जिससे क्या होता है सात सेकंड के अंदर वो ये देख सकता है कि भाई मेरे मैंने जिसको वोट डाला है वो सही डाला है या नहीं डाला है। क्लियर हुआ? मतदाताओं को VVPAT पर्ची जो है वो घर ले जाने की तो अनुमति नहीं होती है। क्यों क्यों नहीं होती है, इसको उसके अंदर क्यों रख लिया जाता है? इसलिए रख लिया जाता है क्योंकि क्या होता है कि जब इलेक्शन खत्म हो जाते हैं, वोटिंग के लिए चीज़ें जाती हैं, वोटिंग के लिए Machine जब आगे जाती हैं, तब क्या होती है कि उन VVPAT मतलब पांच पांच VVPAT और मशीन्स को, मतलब पूरी जो Machine होती है उनको पांच रैंडमली उनको सेलेक्ट किया जाता है पोलिंग बूथ से। रैंडमली क्यों सेलेक्ट किया जाता है? क्योंकि इसलिए सेलेक्ट किया जाता है कि जो आपने जिस पे बटन दबाया और जो पर्ची गई है उस VVPAT के अंदर, उनकी गणना की जाती है, उनको गिना जाता है कि आपने अगर सौ बार दबाया है, क्या सौ बार ही उसके लिए ए मतलब ए बार आप मतलब ए पार्टी के लिए आपने सौ बार बटन दबाया, मतलब सौ लोगों ने बटन दबाया, तो उस ए पार्टी के लिए सौ ही पर्चियां निकल कर आई हैं या फिर वो डेढ़ सौ हो गई हैं या वो पचास हो गई हैं, इनको जब गिना जाता है, ऐसे कैसे गिना जाता है, पांच रैंडमली मशीनों को सिलेक्ट कर लिया जाता है वहां पर पोलिंग बूथ से। अब यहाँ पर पांच रैंडमली क्यों है? क्योंकि यहाँ पर भी ट्रांसपेरेंसी रखी गई है। ऐसा नहीं है कि भाई इन्होंने कहा कि हम इस इस कॉन्स्टिट्यूंसी से चेकेंगे, पहले कुछ कुछ नहीं बताते हैं। इवन जब EVM जाती है पोलिंग बूथ पर, तब भी ये नहीं बताया जाता कि कौन सी Machine किस पोलिंग बूथ पे जाने वाली है। क्लियर? और इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे ना, एक मिनट, मेरे पास अगर वो इमेज है तो मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ नहीं है वो इमेज, अच्छा यह रही। ये जो इमेज आप देखेंगे ना, यहाँ पर इमेज में ये जो यहाँ पर कैंडिडेट के नाम लिखे होते हैं, यहाँ पे सिंबल आता है, ये भी किसी को नहीं पता होता किसको कौन सा पद मिलने वाला, मतलब कि कौन से क्रमांक में किसको रखा जाएगा, ये भी रेंडमली डिसाइड होता है। क्लियर हुआ? तो इसमें इतना ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी रखा जाता है। ये हो गया आपके सामने, क्लियर। अब आगे चलते हैं, भाई इसको क्यों लाया गया था, VVPAT को क्यों लाया गया था? देखिए VVPAT की जो सबसे पहले कॉन्सेप्ट जो है ये प्रपोज किया गया था दो हज़ार दस में EVM आधारित मतदान प्रक्रिया में पारदर्शिता बढ़ाने के लिए यानी ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया और जो राजनीतिक दल है उनके बीच में बैठक हुई थी, उसमें ये बात बोली गई थी कि आप एक काम कर दिए, आपने EVM तो लेकर आए, EVM के अंदर आपने बटन तो दबा दिया, EVM पहले EVM यूज़ होती थी, तो आपके सामने भाई आपने बटन दबा दिया, अब उसको जो वोटर है उसको ये थोड़ा ना पता चला कि मैंने जो वोट डाला है वो सही गया है नहीं गया, वो क्रम से कम अपनी वेरीफाई कर तो पाए। अब कर पाए, इसके लिए क्या किया गया, VVPAT को इंट्रोड्यूस किया गया था 2010 के अंदर, मतलब इसको प्रपोज किया गया था, प्रोटोटाइप तैयार किया गया। जुलाई 2011 में लद्दाख, तिरुवनंतपुरम, चेरापूंजी, पूर्वी दिल्ली, जैसलमेर, यहाँ पर फील्ड परीक्षण किए गए। इसके परिणाम क्या हुए? परिणाम फरवरी 2013 में ईसीआई ने एक विशेष जो समिति है, जो कमेटी है, उसने VVPAT को मंजूरी दे दी थी। कानूनी पहल क्या हुई, लीगल एक्शन क्या हुए? देखिए 2013 में जैसे मैंने बताया चुनाव संचालन नियम 1961 में अमेंडमेंट किया गया, जिसमें क्या किया गया, उस अमेंडमेंट में एक ड्रॉप बॉक्स वाले प्रिंटर को EVM के साथ जोड़ दिया गया। इसमें अनुमति, देखिए कोई भी चीज़ आती है उसके लिए ऑब्वियसली नियम बनाना पड़ता है, कोई संशोधन करना पड़ता है, वो संशोधन हुआ। संशोधन के बाद EVM के साथ जो आप एक Machine देखते हैं ना, जिसको आप VVPAT बोल रहे हैं, वो एक ड्रॉप बॉक्स प्रिंटर है, उसको उसके साथ जोड़ा गया। अब VVPAT का सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया 2013 में नागालैंड के नोक्सेन विधानसभा क्षेत्र में सभी 21 मतदान केंद्रों में इसका उपयोग किया गया था, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने इसे चरणबद्ध तरीके से लागू करने का निर्णय लिया, जिसे जून 2013 तक 100% अपनाया गया। ये हो गया आपके सामने EVM की उसको साथ वीवी VVPAT को जोड़ने की कहानी कि भाई हाँ VVPAT को कब लाया गया था, क्यों लाया गया था, क्या रीज़न था, ये आपके सामने मैंने बता दिया। अब हम जाते हैं ये EVM क्या है, इसको सबसे पहले समझ लीजिए। EVM यानी कि आप एक इलेक्ट, ये तो हो गया आपके सामने VVPAT. VVPAT क्या है, सात सेकंड तक आपके सामने पर्ची रहती है, आ, उस पर्ची में आप देख पाते हैं कि भी आपने जिसको वोट डाला है वो सही गया है। अब इसमें क्या होता है, VVPAT जो पेपर रोल होता है इसके अंदर 1500 ही बैलेट स्लिप निकल के आती हैं। मतलब क्या होते हैं, आपने आ, आप गए होंगे पेट्रोल पंप पे, पेट्रोल पंप पे आपने कार्ड स्वाइप करवाया होगा, आपके सामने एक पर्ची निकल कर आती है, या फिर आप एटीएम के पास गए होंगे, वहाँ पे आपने पैसे निकाले होंगे, तो वहाँ पे एक पर्ची निकल कर आती है, वो एक छोटी सी पर्ची निकल कर आती है। तो ये जो पर्ची होती है एक रोल बना होता है, आपने कभी देखा होगा कि आप पेट्रोल पंप पे वो रोल डाल रहे होते हैं किसी चीज़ के अंदर, वो कागज़ का एक रोल डालते हैं, या फिर आपने देखा होगा बिल आपके वो देने आते हैं, बिजली का बिल देने आते हैं, तो वो एक रोल डालते हैं। तो वो एक रोल क्या होती है, उस रोल के अंदर पंद्रह सौ ही स्लिप बन पाती हैं, ये VVPAT के अंदर ऐसा होता है, ठीक है। और EVM का जो था एक आप समझिए उन्नीस सौ सतहत्तर के अंदर इसको बोला गया था कि आप EVM जो है वो लेकर आइए। जो उस वक्त chief election commission of India हुआ करते थे एस एल सातकर, उन्होंने बताया, उन्होंने इंट्रोड्यूस किया Electronic voting Machine को। 1980-81 में EVM को डेवलप किया गया था।
उन्नीस सौ बयासी तिरासी में EVM को पहली बार इंट्रोड्यूस किया गया। 50 पोलिंग स्टेशन के अंदर, केरला के अंदर जो यूटी हैं उनके अंदर यूज़ किया गया, जो विधानसभा चुनाव थे उनके अंदर वहाँ पे चुनाव यूज़ का यूज़ किया गया था। उन्नीस सौ चौरासी में Supreme Court इंडिया के अंदर, Supreme Court इंडिया ने EVM को कहा कि आप इसको तब तक इंट्रोड्यूस नहीं कर सकते जब तक आप इसको पीपल रिप्रेजेंटेटिव एक्ट के अंदर आप इसके अंदर कोई अमेंडमेंट नहीं कर देते। तब इसके अंदर अमेंडमेंट किया गया। 1988 में एक नया सेक्शन जोड़ा गया था 61A, जिसके अंदर क्या गया, रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल एक्ट 1951 के अंदर यहाँ पर EVM को इंट्रोड्यूस कर दिया गया। 2018 में Supreme Court के अंदर एक पीआईएल डाली गई थी। Supreme Court 2018 में इसको रिजेक्ट कर दिया गया था, जिसमें बात बोली गई थी कि बैलेट पेपर पे वापस हमें लाया जाए, EVM के ऊपर हमें भरोसा नहीं है। तब से लेकर भैया 2018 में Supreme Court ने उस याचिका को खारिज कर दिया था। अब क्यों खारिज किया था, इसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया क्या कहता है, इसको भी हम जानने वाले हैं कि भी कितने देशों के अंदर EVM है, इस तरीके की Machine जो है वो यूज़ हो रही है, इसको हैक किया जा सकता है नहीं किया जा सकता है, ये तमाम चीज़ें जो है वो बार बार उठ रही है। हम देखते हैं कि व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी के अंदर काफ़ी सारी फेक न्यूज़ चलती हैं, जहाँ पर लोगों को बहुत अच्छे से आसानी से बरगलाया जा सकता है, उनको बोला जा सकता है कि देखिए देश के अंदर डेमोक्रेसी खत्म हो गई है, देखिए यहाँ पर EVM को हैक किया जा सकता है। इवन आपने काफ़ी सारी वीडियोज़ यूट्यूब के ऊपर देखी भी होंगी जहाँ पर एक महाशय आते हैं, वो क्या करते हैं, EVM जैसी दिखने वाली Machine को लेकर आते हैं और कहते हैं कि देखिए मैंने ए के ऊपर प्रेस प्रेस किया था और बी की स्लिप निकल कर आ रही है। तो यहाँ पर ये बताते हैं कि देखिए EVM को हैक किया जा सकता है। एक्चुअल में वो उन्होंने अपने अपने तरीके से एक EVM को लेकर आए थे, वो रियल EVM नहीं थी। मतलब कि मैं कहता हूं कि मेरी साइट को हैक करके दिखाओ, उन्होंने क्या किया, मेरी साइट को हैक करने के बजाय अपनी एक डुप्लीकेट साइट बना ली, उसको हैक करके दिखा दिया। लोगों को बरगलाना आज की डेट में बहुत आसान होता है। तो चीज़ों को बरगलाने से बेटर है कि आप चीज़ों को समझिए, उन चीज़ों को आप पढ़ेंगे, सर्च करेंगे, तब आपको पता चलेगा। देखिए किसी पर भी यकीन मत करिए, खुद पढ़िए उन चीज़ों को, समझिए उन चीज़ों को, क्या चीज़ें बोली जा रही हैं। बहुत आसान होता है रूमर्स फैलाना, अफवाहें फैलाना, उनको एक्सेप्ट करना बिना उनको जाने पहचाने, उनके ऊपर सर्च किए आप उनको आगे फॉरवर्ड कर देते हैं। ये कितना ज़्यादा हानिकारक हो सकता है। ठीक है, दो हज़ार दो हज़ार के बाद से EVM जो है वो यूज़ करने लग गए इलेक्शन के अंदर। चार लोकसभा के अंदर, 126 स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर हम यूज़ कर रहे हैं। अभी जो है पांचवीं लोकसभा के अंदर हम इसको यूज़ करने जा रहे हैं EVM के EVM को। अब समझिए EVM के बारे में थोड़ा बहुत और इन्फॉर्मेशन। देखिए यहाँ पर आप देखेंगे ना कि 16 कैंडिडेट यानी कि नोटा को इंक्लूड करके 16 कैंडिडेट ही इसके अंदर आ सकते हैं। अब मान लीजिए 16 के बाद 17वां कैंडिडेट हो तो क्या होगा, तो एक और EVM जो है मतलब कि इस तरीके की बैलेट यूनिट जोड़ी जाती है सीरियल के सीरियल लगाकर। क्लियर हुआ। अब मान लीजिए आपने सारे के सारे कैंडिडेट जोड़ दें वहां पर, तो क्या होगा, तो अधिकतम तीन तीन सौ चौरासी उम्मीदवारों को पूरा करने के लिए यहाँ पर कितना जोड़ा जाएगा, 24 मतपत्र इकाइयों को जोड़ना पड़ेगा एक साथ। वो 24 मतपत्र इकाइयों को यानी कि इनको क्या कहते हैं, बैलेट यूनिट को एक साथ कंट्रोल यूनिट के साथ जोड़ा जाएगा। क्लियर हुआ। अब आ जाते हैं कि EVM बनाई कैसे गई थी, कैसे वर्क करती है, कितनी इलेक्ट्रिसिटी इसको चाहिए, क्या इसको हैक किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता। इसके ऊपर अगर हम डिस्कस करें तो देखिए EVM को भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड बेंगलुरु और electronic corporation of India limited Hyderabad के सहयोग से चुनाव आयोग ने इसको तैयार और डिजाइन करवाया था। EVM को बिजली की आवश्यकता नहीं होती है, ये बिना बिजली के चलती है, यानी कि एक साधारण 7.5 वोल्ट एक क्षारीय यानी कि अल्कलाइन वोल्ट पावर की पैक के ऊपर ये चलती है। इसके पुराना वर्जन जो होता था 2005 का, जो 2004, 2000 और 2005 का जो मॉडल होता था उसके अंदर क्या होता था, 3840 वोट इसके अंदर डाले जाते थे। लेकिन अब नए जो मॉडल के अंदर क्या होने लग गया, 2006 के मॉडल के अंदर अब इसमें 2000 वोट ही डाले जा सकते हैं। EVM की कंट्रोल यूनिट किसी चुनाव के नतीजे को 10 साल या उससे अधिक समय के लिए भी अपनी मेमोरी के अंदर स्टोर कर सकती है। प्रत्येक जो एक नियंत्रण इकाई होती है और मतदान इकाई को एक विशिष्ट एक आईडी नंबर दिया जाता है, जो प्रत्येक इकाई पर एक अंकित यानी उस पर लिखा हुआ होता है। किसी विशिष्ट मतदान केंद्र में उपयोग की जाने वाली EVM यानी बैलेटिंग यूनिट और कंट्रोल यूनिट की एक आईडी नंबर वाली सूची तैयार की जाती है और जो चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवार होते हैं उन और उनके जो एजेंट होते हैं उनको वो आईडी दी जाती है कि भी आपकी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ये EVM आई है, इसका ये आईडी नंबर आप जाके चेक कर लीजिए। वहां पर इतनी ट्रांस इतनी ट्रांसपेरेंसी वहां पर रखी जाती है। मतदान अगर पूरा हो गया तो उसके बाद क्या होता है कि अंतिम मतदाता जो होता है मतदान अगर कर चुका है तो एक नियंत्रण इकाई का जो प्रभारी अधिकारी होते हैं, वहां पर एक कंट्रोलिंग ऑफिसर होता है, वो क्या करेगा, बंद करें ये बटन दबाता है। अगर जो उसने वो बटन दबा दिया उसके बाद क्या होता है कि EVM के अंदर कोई भी वोट स्वीकार नहीं होता, यानी कि वहां पर वो बंद हो जाती है, उसमें जितने वोट डलने थे अब वोट डल चुके हैं, अब इसके बाद उसके अंदर कोई भी वोट डाला नहीं जा सकता। इस तरीके से उसको सेव किया गया है। आप सोचें कि वहां पर उसको ऑन कर नहीं सकते हैं, नहीं, बिल्कुल भी नहीं कर सकते। अब यहाँ पर काफ़ी सारे सवाल उठे गए थे कि भाई EVM को हैक किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता, इसको मैं भी हम डिस्कस समझें। देखिए 2019 के इलेक्शन हुए थे जिसमें इकसठ पॉइंट तीन करोड़ वोटर्स ने वोट डाले थे 10 लाख पोलिंग स्टेशन के ऊपर EVM Machine का यूज करते हुए, जहां पर VVPAT के द्वारा उन्होंने अपने वोट को सत्यापन किया था, वेरीफाई किया था। ईच Machine is checked, हर एक जो Machine होती है वो चेक की जाती है, सील होती है। प्रेजेंस किसके अंदर, किसकी प्रेजेंस के अंदर, जो पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं, भाई जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, जो भी जितनी भी भारत के अंदर पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उनके रिप्रेजेंटेटिव्स जो हैं वो आते हैं, वो चेक करते हैं एक एक EVM Machine का, उसके ऊपर सील लगी हुई है, उसको वो चेक करते हैं। वहां पर हर एक जो EVM Machine जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन जो कॉन्स्टिट्यूशन है, जो पोलिंग स्टेशन है, उनको रैंडमली अलॉट की जाती है। मतलब मान लीजिए यहाँ पर 50 EVM आ गई, कौन सी EVM कहाँ जाएगी किसी को नहीं पता, वो रैंडमली किसी के पास जा सकती है। सीरियल नंबर जो होते हैं हर EVM को, जो every EVM used at the polling station is shared with the candidate. जो EVM किसी पोलिंग स्टेशन पे गई है उसका जो सीरियल नंबर वहां के कैंडिडेट को दिया जाता है कि आप जाके चेक कर लीजिए आपके पास ये वाली Machine आई है। अब यहाँ पर क्या होता है, ये काफी बड़ी एक ट्रांसपेरेंसी की चीज है। देखिए एक्चुअल पोलिंग स्टार्ट होने से पहले एक मॉक टेस्ट होता है, मॉक टेस्ट हम देते हैं ना कि हम जो एक तरीके से टेस्ट देने जा रहे हैं, फॉर एग्जांपल सीजीएल का हम पेपर देने जा रहे हैं, तो सीजीएल का एग्जाम देने से पहले हम मॉक टेस्ट लगाते हैं। मॉक टेस्ट में हम अपने नंबर डिसाइड करते हैं कि सही जा रहे हैं नहीं जा रहे हैं। ऐसे ही EVM का एक मॉक टेस्ट होता है। उसमें क्या होता है कि जो कैंडिडेट होते हैं, जितने भी कैंडिडेट होते हैं, वो एक बार आते हैं, वो खुद एक वोट डालते हैं। वोट डालने के बाद उन्होंने मान लीजिए वोट डाले, वोट डालने के बाद वो EVM के अंदर जो VVPAT के अंदर जो पर्ची गई है इसको भी वो काउंट करते हैं कि भैया हमने जितनी बार वोट डाला क्या उतनी बार ही पर्ची आई कि नहीं आई। वो 100% इसको सिक्योर, मतलब 100% इसको चेक करते हैं कि वो सुरक्षित है या नहीं। आप देखिए 2019 के अंदर जानकर हैरान हो जाएंगे, 1 करोड़ पोलिंग एजेंट्स के द्वारा जो वो ये चेक किया गया था कि उन्होंने पहले ही 1 करोड़ चेक कर लिया गया था, 1 करोड़ बार मतलब इसके अंदर वोट डाले गए, उनको फिर चेक किया गया, मिलान किया गया। तो यहाँ पर इतने तरीके से इसको वेरीफाई किया जाता है, इतनी ज़्यादा इसके अंदर ट्रांसपेरेंसी रखी जाती है, फिर भी लोग बोलते हैं इसको हैक कर सकते हैं। ये कमाल की बात है। अब यहाँ पर देखिए after polling, after polling all agents क्या करते हैं, इसको सील करते हैं, साइन करते हैं और एक सीरियल नंबर जो होता है Machine का, भाई यहाँ पर क्या होता है उसको बंद करने का बटन दबा देते हैं, उसके बाद किसी भी आ, Machine के अंदर कोई भी वोट काउंट नहीं हो सकता। हाँ, 17 बार ये क्लेम किया गया था कि VVPAT के अंदर जो है गड़बड़ की गई है, जो वोट रॉन्ग प्रिंट निकल कर आया, लेकिन जितनी बार ये क्लेम किया गया वो 17 के 17 बार ही जो है वो गलत साबित हुआ। 20,687 रैंडम VVPAT जो है वो काउंट की गई थी, मैच किया गया था EVM काउंट के साथ। मतलब ये VVPAT इसमें जितनी पर्ची आई, इस EVM के अंदर जितनी बार वोट डाले गए, इन दोनों को चेक किया गया कितनी बार, 20,687 रैंडम VVPAT को, जिसमें मिसमैच मिला गया था। देखिए 1.25 करोड़ जो है वोट इसमें काउंट किए गए थे, जिसके अंदर पाया गया कि 8 VVPAT जो है वहां पर गड़बड़ पाई गई, 8 VVPAT में गड़बड़ पाई गई, यानी यहां पर कितनी गड़बड़ थी, 51 वोट मिसमैच मिले। भाई कहीं ना कहीं आप सोचें अरे सर मिले तो सही, हमने वोट डाला था ए को बी को चला गया, यानी 51 में कहीं ना कहीं अगर ये गड़बड़ मिल रही है तो कहीं तो कहीं तो गड़बड़ हो रही है, आप इसको 100% सिक्योर कैसे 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 कह सकते हैं। तो ये बहुत बोली गई कि देखिए ये जो आप गड़बड़ बोल रहे हैं ना वो ह्यूमन एरर हुई है, यानी ह्यूमन को गिनते वक्त ये गड़बड़ हो गई, Machine के में कोई एरर नहीं हुई, ये बात बोल दी गई। इवन जिस तरीके से एक मतलब स्ट्रॉन्ग Machine है, जिस तरीके से security protocol which can not be breach by anyone, ये खुद इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया बोलते हैं कि इसको आप हैक नहीं कर सकते हो। इवन इन्होंने ये भी बात बोली हुई, जिस भी अपोजिशन पार्टी को या भी जिस भी पॉलिटिकल पार्टी को लगता है कि EVM हैक की जा सकती है तो आप कोई भी हैकर लेकर आइए और इस EVM को हैक करके दिखा दीजिए। अब कोई पार्टी क्यों नहीं गई? ऑब्वियसली अगर कोई पार्टी जाएगी EVM को हैक करने और उससे हैक नहीं हुई तो मजाक उसी पार्टी का उड़ जाएगा वहां पर। अब EVM के एडवांटेजेस क्या हैं, क्यों लाए गए? देखिए इसके एडवांटेजेस हैं कि टाइम बहुत कम लगता है वोट डालने में। आप Ballot Paper की बात करते हैं, उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा खर्चा इसलिए आ जाता है कि खर्चा, साथ ही साथ जोखिम भी होता है कि भी उसको चोरी कर लिया जाता है, उसके अंदर फेरबदल की जाती है। इसमें ऐसा नहीं हो सकता भाई, कोई भी अगर व्यक्ति इसको चुरा भी ले गया तो उसके किस काम की ये चीज़, कुछ भी काम की नहीं है। तो यहाँ पर कोई आपने देखा होगा ना कि बूथ कैप्चरिंग हो जाती है, इसमें वो हो ही नहीं सकती बूथ कैप्चरिंग, तो इतनी ज़्यादा सिक्योर चीज़ है। Reduce time taken to count vote and declare result, भाई बहुत कम टाइम लगता है वोट काउंट होने में और साथ ही साथ रिजल्ट डिक्लेयर करने में। Developed with high security feature and can not tampered और हैक्ड, इसको टेम्पर नहीं किया जा सकता, इसको हैक नहीं किया जा सकता। और 7.5 एल्काइन वाटर के ऊपर ये जो एल्काइन जो वाटर पैक, यानी कि इतने वोट के ऊपर ये चलने वाली चीज़ है, बैटरी के ऊपर चलने वाली चीज़ है, इसको इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत नहीं होती। Registers only the first button pressed and eliminate the possible of casting invalid vote, इसके अंदर आप इनवैलिड वोट नहीं डाल सकते। आप ऐसा नहीं कि आपने एक बटन दबाया फिर उसके बाद तुरंत इसके ऊपर दो बार तीन बार वो कर दिया, वो चीज़ नहीं चलेगी। EVM आल्सो फीचर नोटा, इसके अंदर एक नोटा का भी ऑप्शन है कि आपने किसी को वोट देना, मतलब कि none of the none of the above, भाई आपको लगा मुझे इनमें से कोई भी कैंडिडेट पसंद नहीं है, आप उस नोटा के ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। अब VVPAT के ऊपर सर्वोच्च न्यायालय क्या कहते हैं, एक केस हुआ था सुब्रमण्यम स्वामी वर्सेस भारतीय चुनाव आयोग मामला 2013, जिसमें सर्वोच्च न्यायालय ने पारदर्शी यानी ट्रांसपेरेंसी चुनावों में लाने के लिए VVPAT को अनिवार्य कर दिया था कि भाई वो वहां पर सरकारी वित्त पोषण यानी कि VVPAT को अनिवार्य कर दिया गया था 2013 के बाद कि आप EVM के साथ क्या करेंगे, VVPAT भी लगाएंगे, VVPAT भी लगाएंगे। और ये जितना भी खर्चा होगा कोई भी केंद्र सरकार यानी कि राज्य सरकार नहीं देगी, इसके ऊपर सारा खर्चा केंद्र सरकार ही उठाएगी। वर्ष 2019 में सर्वोच्च न्यायालय की एक याचिका दायर की गई जिसमें बोला गया कि पचास परसेंट, पचास परसेंट जो है VVPAT मतलब उनको मतलब रैंडमली जो है 50% स्लिप को काउंट किया जाए। इसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने बात बोली कि आप 50% की बात बोल रहे हो, इसके लिए 50% अगर आपने कर दिया कि भाई मान लीजिए 10 लाख EVM Machine जो है वो यूज़ की गई थी, 10 लाख में से प-, 5 लाख EVM Machine को गिना जाए VVPAT के साथ कि भाई वो सही है या नहीं, ये बात बोली गई। तो EVM इसके ऊपर ईसीआई ने यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने बोला कि ये चीज़ पॉसिबल नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि इसके लिए 5 से 6 दिन लगेंगे, इसके डिले हो जाएगा रिजल्ट आने में, और इसके लिए हमारे पास उतनी मैन पावर नहीं है। तो ये मुझे लगता है कि यार देखिए ये चीज़ गलत है, 5 से 6 दिन। अब आप अब Supreme Court क्या करने जा रहा है, वो 100% करने जा रहा है, 50% नहीं, वो अब 100% करने जा रहा है। तो अगर मैन पावर लग रही है तो कोई बात नहीं, ट्रांसपेरेंसी आनी बहुत ज़्यादा जरूरी है। डेमोक्रेसी की बात होती है यहाँ पर, प्रजातंत्र की बात हो रही है, क्योंकि काफ़ी सारे लोग प्रगलाने के लिए बहुत आसानी से लोगों के अंदर झूठे तथ्य पेश कर देते हैं, डिक्टेटरशिप की बात कर लेते हैं, जहां पर इनको इवन मैं ये कह सकता हूं कि काफ़ी सारे लोगों से मिला हूं जिनसे मैं बात भी करता हूं, उनको डिक्टेटरशिप का मीनिंग तक नहीं पता है, तानाशाह का मतलब तक नहीं पता है, तानाशाह किसे कहते हैं, क्या होता है, तानाशाही किसे कहते हैं, मतलब देश में अगर तानाशाही आ जाए तो उसका क्या अंजाम हो सकता है, उनको ये भी नहीं पता है। बट हाँ, बोलने लग जाएंगे कि देखिए देश में तानाशाही आ गई है, डिक्टेटरशिप आ गई। अब मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं ये सब चीज़ें बहुत सही हैं, अगर 100% कर दी जाए, लोगों के अंदर एक ट्रांसपेरेंसी यहाँ पर आ जाएगी, पता चल जाएगी कि ये कितनी सही है कितनी गलत। क्लियर हुआ। अब VVPAT पर्चियों के बारे में एक स्टैटिस्टिकल डेटा क्या कहता है इसको हम जान लेते हैं। स्टार्टिंग में क्या हुआ, इलेक्शन कमीशन ने VVPAT के लिए विधानसभा क्षेत्र में से एक नियम बनाया गया कि भाई चार हजार एक सौ पचास पच्चीस इलेक्ट्रॉनिक मतदाता मशीनों की VVPAT पेपर के साथ पर्चियां मिलाई जाएंगी। भाई EVM ली जाएंगी, 4125 मशीनें जो है उनको VVPAT के साथ मिलाया जाएगा कि भाई आपने जिसको वोट डाला उसको गया या नहीं गया। चुनाव आयोग द्वारा 2018 में भारतीय सांख्यिकी संस्थान यानी कि इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट को, मतलब खुद इलेक्शन कमीशन ने कहा कि आप आइए एक इंटरनल ऑडिट करिए और उस ऑडिट के ऊपर आप बताइए कि ये जो Machine है वो कितनी ज़्यादा गणितीय है, यानी मैथमेटिकली स्ट्रॉन्ग है, मजबूत है, व्यवहारिक रूप से तथ्यपूर्ण है। ये खुद ईसीआई ने बोला, यानी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने आईएसआई इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट को ये बात बोली थी कि आप खुद आकर चेक करिए। और इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट गया, उन्होंने क्या किया, 479 मशीन्स को रैंडमली सेलेक्ट किया और उन्होंने बोला कि VVPAT पर्ची उन्होंने गिनी और कहा कि 99% से अधिक सटीकता यानी कि एक्यूरेसी की गारंटी देगी। हालांकि सर्वोच्च न्यायालय ने 2019 में फैसला सुनाया कि चुनाव प्रक्रिया में अधिकतम सटीकता और संतुष्टि के लिए केवल एक EVM के बजाय आप एक को क्यों ले रहे हो, वहां की जो प्रत्येक निर्वाचन में से, प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र में से आप 5 Electronic voting Machine को उठाइए और उनकी गिनती करिए वहां पर। अब इन 5 मतदान केंद्रों का चयन संबंधित रिटर्निंग अधिकारी द्वारा उम्मीदवार और उनके जो एजेंट होते हैं उनकी उपस्थिति में एक ड्रॉ के द्वारा निकाला जाता है। एक कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर क्या होता है, एक कॉन्स्टिट्यूंसी आती है, उस कॉन्स्टिट्यूंसी में भाई कौन सी Machine लेके जाएं उसके लिए एक पर्ची, एक आ, कहें कि एक ड्रॉ निकाला जाता है। उस ड्रॉ में जो भी पर्ची निकलेंगी उसके द्वारा जो उस कॉन्स्टिट्यूंसी में उन 5 मशीनों को ले लिया जाता है। क्लियर हुआ? और उस वो कब होता है, किन की प्रेजेंस में होता है, वहां पर जो अपोजिशन के जो या फिर कहें कि जो उम्मीदवार होते हैं, उनके एजेंट होते हैं, उनकी प्रेजेंस में वो सब चीजें की जाती हैं। इतना सब चीजें हो रही हैं। सर्वोच्च न्यायालय के फैसले के साथ ईसीआई ने अब 20,625 Electronic voting मशीनों की VVPAT मशीनों पर्चियों के साथ गिनती करनी होगी। और ये करते भी हैं जहां पर 100% एक्यूरेसी निकल कर आती है। आप बोलें कि कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, कर रहे हैं, लेकिन अब तक सिर्फ 20,625 Electronic voting मशीनों की ही हो रही है। अब आने वाले टाइम में क्या होगा कि भाई 100% कर देंगे, सारी चीज़ें गिनी जाएंगी, वहां पर पर्ची भी गिनी जाएंगी, जो काउंटिंग हुई है वोटिंग मतलब Machine के अंदर उसको भी गिना जाएगा, सारी चीज़ें होंगी यहाँ पर। अब आईएसआई यानी इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट ये क्या है, इसको हम देख लेते हैं क्योंकि हमारे एग्जाम में ये भी चीज़ें पूछी जाती हैं। भारतीय संसद, देखिए भारतीय सांख्यिकी संस्थान भारत का एक प्रतिष्ठित संस्थान है जिसे भारतीय पार्लियामेंट ने 1959 के एक एक्ट के द्वारा राष्ट्रीय महत्व के संस्थान के रूप में इसको मान्यता यानी रिकॉग्नाइज किया था। इसे 28 अप्रैल 1932 में पश्चिम बंगाल सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत एक गैर लाभकारी वितरण विद्वान सोसाइटी के रूप में रजिस्टर किया गया था। 1860 में इसको मतलब 1932 में इसको बनाया गया था। इसकी स्थापना करने वाले कौन थे? इसकी स्थापना करने वाले थे प्रोफेसर प्रशांत चंद्र महालनोबिस, कलकत्ता में इसकी स्थापना की थी। इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट विभिन्न क्षेत्रों में योगदान और सरकारी और औद्योगिक जो संस्थान होते हैं उसके साथ सहयोग और व्यापक अनुसंधान में संलग्न है।
यह संख्यांकिक जो है एक तरीके ये किसके अंडर काम करता है, ministry of statistics and programme implementation के अंदर ये काम करता है। अब देखिए ये बात होगी हमारे सामने EVM की बात होगी, VVPAT की बात होगी। अब थोड़ा ना अपोजिशन की बात जान लेते हैं। देखिए बार बार हमने सुना है कि EVM हटाओ देश बचाओ, इस तरीके के नारे लगते आ रहे हैं। Congress जिन्होंने अपना मैनिफेस्टो जारी किया है, यानी अपना घोषणा पत्र जारी किया है, उस घोषणा पत्र में आप जाएंगे ना यहाँ पर उस defending the constitution, saving democracy, removing fear, restoring freedom, यहाँ पर उन्होंने अपनी बात बोली है। यहाँ पर ये देखेंगे ना, ये जो 11 पॉइंट है ये मैनिफेस्टो है Congress का, जहां पर ये बात बोल रहे हैं कि we promise to restore the voters trust, हम इंश्योर करते हैं कि वोटर का जो विश्वास है वो वापस लाएंगे, वापस लाएंगे इलेक्शन प्रोसेस के अंदर। We will amend the election law, हम संशोधन करेंगे इलेक्शन लॉ, लॉ के अंदर। Combine the efficiency of electronic voting machine and the transparency of ballot paper, voting will be through EVM। कह रहे हैं कि हम वोटिंग तो EVM से ही कराएंगे, हम Electronic voting Machine से ही जो है वोटिंग करवाएंगे, लेकिन हम विश्वास लेकर आएंगे। विश्वास कैसे लेकर आएंगे कि जो आपके सामने VVPAT आप देखते हो ना, जिसके अंदर सात सेकंड के लिए वो पर्ची आती है, सात सेकंड के लिए जो पर्ची आती है, जो आप सिर्फ देख सकते हो, आप इसको देख ही नहीं पाओगे, आप इसको इवन घर भी ले जा पाओगे। ये बात इन्होंने बोली है। मतलब कि Congress खुद नहीं चाह रही कि वो Ballot Paper पे पहुंचे, ये बात खुद बोली गई है। लेकिन ये सारी चीजें जो आप देख रहे हो, EVM हटाओ देश बचाओ, ये सारी एक पॉलिटिकल या फिर उसके तहत की जाती हैं, इलेक्शन प्रचार के अंदर अपने आप को आगे लाने के लिए वो सब चीजें की जाती हैं। एक्चुअल में सारी पार्टीज इसके फेवर में ही हो रही हैं। अब किस पूरे अगर दुनिया की बात करें तो किन देशों के अंदर EVM यूज की जाती है? देखिए कुल मिलाकर इक्कीस देशों में EVM का इस्तेमाल किया गया है, जिनमें से केवल चार देशों ने इसको पूर्ण रूप से इस्तेमाल किया है, जिसमें भारत भी आता है। यानी कि यहाँ पर कौन-कौन हो गए इस्तेमाल, जिन्होंने पूर्ण रूप से इस्तेमाल करने वाले? इंडिया, ब्राजील, भूटान और वेनेजुएला। ये यहाँ पर आपके सामने चार देश आते हैं जिनको पूर्ण रूप से यूज कर रहे हैं। चार देशों ने इसे पूर्ण रूप से इस्तेमाल किया है। ग्यारह देशों में इसे देश के कुछ हिस्सों या कम महत्वपूर्ण चुनावों में इस्तेमाल किया जाता है। मतलब कि कुछ देशों में हिस्सों में, यानी Belgium, France, US, Canada, Mexico, Peru, Argentina, Japan. इसके अलावा जो ट्रायल चल रहा है Russia, Mongolia, Nepal, Bangladesh, Indonesia, Ecuador, यहाँ पर ट्रायल चल रहा है EVM का। ट्रायल पूरा हुआ, बाद में बंद कर दिया। फिलीपींस है, Australia, Costa Rica, Guatemala, Ireland, Italy, Kazakhstan, Norway, UK, यहाँ पर ट्रायल हुआ, लेकिन ट्रायल होने के बाद इसको बंद कर दिया। अब इस्तेमाल में बंद कर दिया। जर्मनी, नीदरलैंड, पराग्वे, यहाँ पर बंद भी कर दिया गया। तो आप बोलेंगे कि भारत में क्यों नहीं हो रहा ये बंद, भारत में ये सब चीज़ें क्यों चल रही हैं? देखिए भारत एक बहुत बड़ा देश है, आप देखेंगे यहाँ पर इतनी ज़्यादा जनसंख्या है और उन जनसंख्या को आप एक तरीके से Ballot Paper के ऊपर वोटिंग कराना ये चीज़ पॉसिबल नहीं हो सकती है। अब यहाँ पर हमारे सामने ये काफ़ी ज़्यादा फियर बना रहता है। हमने जैसे मूवीज़ के अंदर भी देखा है कि बूथ कैप्चरिंग हो जाती है, वहाँ पर अगर किसी को इलेक्शन जीतना है तो वो क्या कर देंगे, बूथ कैप्चरिंग करेंगे, जाएंगे टप्पा मारेंगे और डाल देंगे Machine उस डब्बे के अंदर। तो वहाँ पर वो चीज़ें हो रही हैं, तो वो काफ़ी ज़्यादा एक खतरनाक है डेमोक्रेसी के लिए, इसलिए इन चीज़ों को लाया गया है। और बार बार इलेक्शन कमीशन इंडिया ये बात बोल रहा है, भाई साहब ये बिल्कुल टेम्पर्ड फ्री है, इसको आप टेम्पर कर ही नहीं सकते, आप इसको हैक कर ही नहीं सकते, जिसको हैक करना एक बार आइए तो सही करके तो दिखाइए, इतनी खुली चुनौती यहाँ पर दी जा रही है। अब ये जो चीज़ है कि भाई ये कोर्ट में कौन लेके गया, कि कोर्ट में कौन लेके गया का मतलब है कि VVPAT की स्लिप जो है वो गिनी जाए इलेक्शन के बाद। ये किसने बात बोली? ये एडीआर ने बहुत बोली। एडीआर मतलब एसोसिएशन ऑफ डेमोक्रेटिक रिफॉर्म। ये वही एडीआर है जिसने इलेक्टोरल बॉन्ड को एक तरीके से आ, मतलब समाप्त करने का काम किया, Supreme Court में लेके गए। उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक बॉन्ड के खिलाफ काफ़ी सारी याचिकाएं डाली और बोला गया कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। यहाँ पर एक तरीके से कौन सी पार्टी किसको मतलब कौन किसको रुपया दे रहा है ये पता ही नहीं चल पा रहा, और कितना रुपया दे रहा है ये भी पता नहीं चल पा रहा। तो ये एडीआर का ही काम था जिसने इलेक्ट्रोल बॉन्ड का एक तरीके से हटाने का काम किया। और यही एडीआर है जिसने ये बात बोली है VVPAT की स्लिप को गिना जाएगा इलेक्शन खत्म होने के बाद, हंड्रेड परसेंट ये चीज़ की जाए। ये एक तरीके से एडीआर कर रही है। तो उम्मीद है कि आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि भाई VVPAT क्या है, EVM क्या है, क्या इसको हैक कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। एक चीज़ ध्यान से समझिए, आपको काफ़ी सारे व्हाट्सएप के ऊपर ऐसे मैसेज मिल जाएंगे, काफ़ी सारी वीडियोज़ ऐसी आपको फॉरवर्ड होती हुई मिल जाएंगी जिसके अंदर दिखाया गया है कि भाई देखिए EVM को हैक किया जा रहा है, देखिए यहाँ पर लोग बोल रहे हैं EVM के अंदर गड़बड़ है। तो उनका मतलब इतना जल्दी यकीन कर लेना, ये कहीं पर कोई फेक वीडियोस भी होती हैं, कोई हर चीज़ जो आपके सामने दिख रही है वो ज़रूरी नहीं वो सच है, उसको मैनिपुलेट करके भी दिखाया जा सकता है। फॉर एग्जांपल मैंने अभी हाल ही में मेरे ही व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर एक ऐसी वीडियो आती है जिसके अंदर बोला गया, एक न्यूज़ आती है, वर्ड वीडियो नहीं न्यूज़ आती है जिसके अंदर ये थी कि भाई यहाँ पर देखिए टेम्पर्ड हुआ है VVPAT या फिर कहें कि EVM जो है वो टेम्पर हुई है। बाद में पता चला कि वो फेक न्यूज़ थी क्योंकि मैंने उसको सर्च किया, उसके बारे में जाना हुआ। तो आप किसी पर भी इतनी आसानी से यकीन मत करिए, आप खुद सर्च करिए, आप पढ़े लिखे इंसान हैं, आप आज में 2024 के इलेक्शन देने जा रहे हैं तो इस इलेक्शन में अपना वोट काउंट मतलब वोट डालने जा रहे हैं, तो आप उस चीज़ को समझिए, कोई भी रूमर मत फैलाइए, कोई भी गलत इन्फॉर्मेशन लोगों को फॉरवर्ड मत करिए किसी भी सोशल मीडिया के ऊपर। और केवल किसी ने बोल दिया व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से आपने ज्ञान ले लीजिए, उसके ऊपर आप किसी से बहस करने जाओ, वो सब चीज़ें भी मत करिए। क्लियर? तो उम्मीद करता हूँ कि आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया तो मुझे कैसे समझा सकते हैं, ये आज बड़ा अटक अटक के चला है। वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, और ज़्यादा ही समझ में आ गया है तो भाई साहब क्या कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब तो ऑलरेडी कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कर सकते हैं। पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.